हेलो गाइस, सभी को मेरा नमस्कार। कैसे हो? उम्मीद तो मेरी यही है कि आप सब सही होंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने कुछ इस तरीके से फोल्ड कर लिया कपड़ा, क्योंकि इसको हमने कढ़ाई से कढ़ाई मिला लिया और बिल्कुल बढ़िया करके रख लिया इसको हमने बहुत ही अच्छे तरीके से। तो फ्रेंड्स, हमने इसको बहुत बढ़िया तरीके से रख लिया और फिर मैंने फ्रेंड्स इसको यहाँ पर ये मैंने फोल्ड कर लिया। फोल्ड करने के बाद कुछ इस तरीके से जब मैंने फोल्ड किया तो मैंने इस तरीके से यहाँ पर देखो, मैं कॉलर वाला गला बना रही हूँ। तो कॉलर वाले गले में हमें तीरा यानी कि शोल्डर रखने चाहिए आठ इंच और मुड्ढे साढ़े आठ इंच, यानी कि साढ़े आठ इंच रखने चाहिए हमें मुड्ढे और शोल्डर आठ इंच। तो सॉरी, मुड्ढे हमें छः, साढ़े छः इंच रखने चाहिए। तो फ्रेंड्स, और चेस्ट रख रही हूँ मैं नौ। तो फ्रेंड्स, हमने चेस्ट रखे नौ, बत्तीस इंच हमारे चेस्ट है तो हमने उसका चौथाई में लगा दिया नौ इंच। और कमर हमारी तीस है तो उसका चौथाई में रखा हमने यानी कि साढ़े सात। तो फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया तरीके से यानी कि हमने इसमें कटिंग कर ली और स्टिचिंग कर ली। तो फ्रेंड्स, हमने कुछ इस तरीके से यहाँ पर जो हमारे चेस्ट होते हैं, चेस्ट के ही अनुसार हमें चाक खोलने पड़ते हैं, यानी कि हिप हमें चेस्ट के ही अनुसार रखने पड़ते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने एक इंच एक्स्ट्रा लिया, यहाँ पर मैंने दो दो इंच एक्स्ट्रा लिया। जहाँ पर मैं स्केल रख रही हूँ यहाँ पर मैंने एक इंच एक्स्ट्रा लिया है और यहाँ इस जगह इस यहाँ पर जब मैं स्केल रख रही हूँ यहाँ पर मैंने दो दो इंच, ये तो थोड़ा दिख ही रहा कि हमने कहाँ पे ज़्यादा लिया है और कहाँ पे कम। तो फ्रेंड्स, क्योंकि वहाँ पर हमें दावर यानी कि चाक बनाने हैं, यहाँ पर चाक नहीं बनाने तो हमें थोड़ा एक्स्ट्रा रखना पड़ता है। तो फ्रेंड्स, हमने इस तरीके से इसमें ढाल दे दिया और अब हम इसको कट कर लेंगे। बहुत ही बढ़िया हमारा ये कुर्ते का कपड़ा है, क्योंकि हमने यहाँ पर कॉलर का गला बना रहे हैं इसलिए ज़्यादा रखना पड़ता है फ्रेंड्स। तो हमने कुछ इस तरीके से रख लिया और रखने के बाद अब हमने इसको यहाँ पर कट कर लिया, क्योंकि ये मेरा पहले फ्रंट पार्ट है, फिर उसके बाद मैं सिंगल पार्ट रखूँगी। ये मैंने अलग अलग पार्ट कट करे हैं, बैक अलग और फ्रंट अलग। तो फ्रेंड्स, मैंने ये पहले फ्रंट पार्ट किया कट, अब मैं इसको सिंगल पार्ट कट कर लूँगी। ये जो मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा है मैं इसको यहाँ से निकाल दूँगी, पहले मैं उसी कपड़े को निकाल लूँगी। तो फ्रेंड्स, मैंने कुछ इस तरीके से यहाँ पर फोल्ड कर लिया है और फोल्ड करके देख लेना है कि हमारा कितना चौड़ाई है, कम है तो ज़्यादा रख लेंगे थोड़ा, और ज़्यादा होता, हो जाता है किसी वजह से तो हम उसे कम कर लेते हैं। तो पहले अच्छे से फ्रेंड्स इसको देख लीजिए, उसके बाद इसको कटिंग करिए। तो फ्रेंड्स हमने कुछ इस तरीके से रख लिया है और रखने के बाद अब हम इसी के अनुसार बिल्कुल सेम कॉपी कर लेंगे बस। तो फ्रेंड्स अब जब हमें इसके अनुसार ही कटिंग करना है तो हमें बस अब कोई निशान लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने निशान ऑलरेडी लगा रखा है। तो फ्रेंड्स हमने कुछ इस तरीके से रखने के बाद अच्छी फिनिशिंग, ध्यान रहे कि हमारा कपड़ा कम नहीं रहना चाहिए, उसी के ही अकॉर्डिंग हमारा कपड़ा होना चाहिए। तो फ्रेंड्स हमने कुछ इस तरीके से रखने के बाद यहाँ पर मैंने रख दिया है और रखने के बाद कुछ इस तरीके से यहाँ से मैंने बहुत ही बढ़िया तरीके से यानी कि कट कर लेंगे। कट हमने कर लिया है यहाँ पर। तो कट करने के बाद बिल्कुल इसी के अकॉर्डिंग हम कट करते जाएँगे, देखो इस तरीके से। और मुढ़े इससे थोड़े कम गहरे कट करते हैं क्योंकि ये हमारा बैक पार्ट पार्ट है, बैक के हम कम गहरे कट करते हैं। तो फ्रेंड्स अब हमारा रहा नंबर बाजू का, यानी कि अब हमें बाजू लगानी है, बाजू हमें कट करनी है। तो फ्रेंड्स हमने इसकी बाजू की लेंथ जो हो रही है हमारी पंद्रह इंच हो रही है, तो पंद्रह इंच हमारी बाजू की लेंथ है। अब हमने इसको इस तरीके से फोल्ड कर लिया अच्छी से और इस तरीके से, यानी कि मैंने देखो इसको दो बार फोल्ड कर लिया तो इसकी चार तय बन चुकी हैं। तो हमने फ्रेंड्स इसकी चार तय बना ली है। चार तय बनाने के बाद कुछ इस तरीके से हमने इसको अच्छी फिनिशिंग के साथ यानी कि फोल्ड करने के बाद यहाँ से लेंथ फिर से नाप लेनी है, लेंथ हमारी, और यहाँ से भी हमें देख लेना है। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पर मोहरी रखी, मोहरी मैंने रखी है छः इंच, तो छः इंच रख ली हमने क्योंकि हमारा कटिंग यानी कि सिलाई से भी थोड़ा एक्स्ट्रा भी होना ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स ये इस तरीके से हमारी यानी कि बाजू हो चुकी है। तो बाजू हमारी इस तरीके से कंप्लीट है। अब हम देखो मैंने एक कपड़ा लिया है और ये यानी कि कुर्ता ले लिया है, जो हमारा कुर्ता है बनेगा तो हमने वो ले लिया और कपड़ा ले लिया। तो इसको रख करके कुछ इस तरीके से हम सिलाई लगा लेंगे, इसके बिल्कुल सेम किनारे किनारे हम इसकी सिलाई लगाते जाएंगे। तो सिलाई हमने कुछ इस तरीके से लगा ली है, चारों साइड से हम सिलाई लगा लेंगे बढ़िया करके अच्छी फिनिशिंग के साथ। तो ये हमारा गला, इस गले में मैं बकरम नहीं लगा रही, बिना बकरम के ही गला बना रही हूँ। तो फ्रेंड्स अब जब हमने इसको कट कर लिया कट हम कुछ इस तरीके से ही कर लेंगे, बिल्कुल सिलाई से बचाते हुए और छोटे छोटे कट लगा लेंगे। सिलाई नहीं कटनी चाहिए, उसके ही अकॉर्डिंग हमें कट लगाने हैं, बिल्कुल सिलाई से बचा करके। सिलाई कट गई तो फिर हमारा गलत हो जाएगा। तो फ्रेंड्स हमने सिलाई से बचाते हुए ये कट भी लगा कर करके कंप्लीट कर लिए हैं। अब हम इसको फोल्ड कर देंगे कुछ इस तरीके से। देखो हमने इस तरीके से ये फोल्ड कर दिया है। इस तरीके से हमने देखो फोल्ड करने के बाद कितना सुंदर हमारा गला बन चुका है बिना ही बकरम के। तो फ्रेंड्स हमने अब जो इसका तीरा तीरा हमने ज्वाइन कर लिए, तीरे हमने ज्वाइंट इस तरीके से कर लिए। देखो अब हमने ये तीरे ज्वाइन करने के बाद यहाँ पर कॉलर लगाएंगे हम। बैक साइड में हमें गला नहीं बनाना, इसलिए हमने शोल्डर आठ इंच का कटिंग करे हैं। तो फ्रेंड्स हमने कुछ इस तरीके से यहाँ पर भी सिलाई लगा देंगे और सिलाई हमने कुछ इस तरीके से लगा डाली। और फ्रेंड्स अब हम कॉलर बनाएंगे। पहले हम इसको नाप लेंगे कि हमें कितना कॉलर चाहिए। हल्का सा हम बैक साइड से कटिंग कर लेंगे, हल्का सा, बहुत ही हल्का सा करना है, मामूली सा। तो हमें इस तरीके से हल्का, बहुत हल्का कपड़ा छाट लेना है। देखो ये मैंने ग्यारह इंच की पट्टी ली है, यानी कि ग्यारह इंच का बकरम लिया है और इसको चौड़ाई में है मेरा डेढ़ इंच और यहाँ से रख करके सिलाई लगा देनी है। तो फ्रेंड्स हमने इस तरीके से रख करके यहाँ पर एक पैर की सिलाई लगाते जाएंगे बहुत अच्छे तरीके से। तो हमने यहाँ पर एक पैर की सिलाई लगा दी और सिलाई लगाने के बाद कुछ इस तरीके से यहाँ से हमने इसको हल, जो कपड़ा हमारा एक्स्ट्रा है हम उसको कट कर लेंगे। कट करने के बाद इस तरीके से मैंने कट कर लिया है और यहाँ इस तरीके से मैंने यहाँ पर फोल्ड कर लेना है। फोल्ड कर लिया मैंने और फोल्ड करने के बाद एक पैर की यहाँ पर सीधे की साइड सिलाई लगा लेंगे इस तरीके से, क्योंकि इसमें हमारा कॉलर बहुत ही अच्छा और आसान बन जाएगा। देखो फ्रेंड्स हमने इस तरीके से यहाँ पर कॉलर लगा लिया और कॉलर लगाने के बाद यहाँ पे हमने कट कर लेना है, यानी कि बीच सेंटर पे हमने कट कर ली है दोनों। तो बीच सेंटर से मिला करके यहाँ पर हमें सिलाई लगा लेनी है। तो सिलाई हम कुछ इस तरीके से ही लगा लेंगे। हमने सिलाई लगा करके ये कंप्लीट कर लेना है। और फ्रेंड्स हमने इस तरीके से कंप्लीट कर लिया है।
अब हमारा कॉलर बन के तैयार है, यानी कि हमने कॉलर बना भी लिया और कुर्ते पे अपने अटैच भी कर लिया कुछ इस तरीके से। और दोनों साइड से ही हमें अटैच करने कर लेना है। और फ्रेंड्स, हमने कुछ इस तरीके से देखो बिल्कुल बढ़िया तरीके से हमने ये कॉलर लगा दिया एक साइड से, अब दूसरी साइड से लगाएंगे। तो ये हमने दूसरी साइड से भी कुछ इस तरीके से रखने के बाद हम लगा देंगे। बहुत ही प्यारा हमारा देखो इस तरीके से हमने कितना सुंदर हमारा कॉलर लग चुका है। आप भी इसी के अकॉर्डिंग अपना कॉलर लगा सकते हो। तो फ्रेंड्स, हमने देखो इस तरीके से ये कॉलर लगा करके कंप्लीट कर लेना है। देखो हमने इतना अच्छा कॉलर लगा लिया है। और फ्रेंड्स देखो इस तरीके से हमने ये कॉलर लगा लिया। फिर से हमें एक सिलाई किनारे किनारे लगाते जाएंगे। देखो इस तरीके से किनारे पे ही हम एक सिलाई लगाते जाएंगे, बहुत ही बढ़िया कॉलर और लुक आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, हमने कुछ इस तरीके से यहाँ पर अब हम बाजू अटैच करेंगे। देखो हमारा कॉलर कितना सुंदर लग चुका है। तो अब हम बाजू अटैच करेंगे। बाजू हम कुछ इस तरीके से रख ली हमने। इस बाजू पे हमने निशान लगा लिया कि हमारा सीधा उल्टा किधर की साइड से है। तो फ्रेंड्स, हमने इस तरीके से यहाँ पर बाजू भी अटैच कर लिए एक साइड से, दूसरी साइड से हम फिर से बाजू अटैच करेंगे। तो फ्रेंड्स देखो इस तरीके से हमने यहाँ पर बाजू भी अटैच कर ली। और ये बाजू अटैच करने के बाद अब हम इस तरीके से देखो हमने बिल्कुल परफेक्ट हमने बाजू अटैच कर ली। और अटैच करने के बाद यहाँ पर अब जो हमें फिटिंग लगानी है और फिटिंग हम कुछ इस पहले ही हम फिटिंग निशान लगा लेते हैं कि हमारी फिटिंग कितनी है, उसी के अकॉर्डिंग हम सिलाई फिर से करते चले जाते हैं, क्योंकि हमें पहले ही निशान लगा लेने हैं और उसके बाद हमें सिलाई कर लेनी है। और सिलाई हमें करने सिलाई हमने करने के बाद इस तरीके से फिर से भी हम सिलाई, डबल सिलाई इसलिए लगा सकते हैं, एक पैर की हटाते हुए जब सिलाई लगानी है हमें। और इस तरीके से हमने ये सिलाई लगा ली। अब हम बनाते हैं चाक। ये मैं इस टाइम लेस लगा रही हूँ बॉर्डर पे, यानी कि जहाँ पे हमारा दावन है, दावन पे हम नीचे के साइड बॉर्डर पे ये लेस लगा देनी है। और ये लेस हमने लगा करके कंप्लीट कर लेनी है। तो फ्रेंड्स हमने कुछ इस तरीके से ये लेस लगा ली और लेस लगा ली हमने बहुत अच्छे तरीके से। अब हम जो हमारा एक्स्ट्रा है हम इसको कट कर लेंगे और फिर से हम पहले हमने नीचे की साइड सिलाई लगाई, अब हम ऊपर की साइड में सिलाई लगा लेंगे। देखो हमने इस तरीके से ऊपर की साइड में सिलाई लगा करके कंप्लीट कर लेनी है। देखो हमने इस तरीके से ये दावन बना लिया है। और फ्रेंड्स अब हम यहाँ पर देखो चाक बनाएंगे। चाक हम कुछ इस तरीके से ही बना लेंगे और ये चाक हमारे बन के अब कंप्लीट हो जाएंगे। तो इसको यहाँ पर ही सुई अंदर रखने के बाद यहाँ से हमें निकालनी नहीं है और फिर इसको ही इस तरीके से घुमाने के बाद यहाँ पर बहुत ही अच्छे से यहाँ पे हमने देखो ये हमारा इस टाइम। फिर मिलेंगे दूसरी वीडियो में।